आप सुन रहे हैं 92.7 Big FM पर Once Upon a Time in Bollywood कीरs को सब्सकुमार को आपने कैसे मनाया इतनी शरधा क्यों है इसके पीछे तोनी तोनी है यही है तो सभी स्टार्ज ने मेरे साथ काम करने में बना कर दिया था गुलिशन राय जो मेरे प्रोडूजर थे उन्हों में जो साइन किया था तो उन्होंने कहा कि देखो सुबाश मैं पिक्चर तभी बना सकता हूँ जब स्टार कास्ट हो तो मैंने वहला साथ मेरे पास तो स्टार नहीं चलो पिर को कहानी सुनाओ तो फिर मैंने उनको कहानी सुनाओ मेरे वार जिसमें स्टार नहीं है एक बोड़ा आदमी है और एक सत्रा साल का लड़का है विधाता की कहानी सुनाओ सुनने के बाद मैंने कहा कि देखे इस वकर दिलिप साब, दिलिप कुमार जो है, फिल्में नहीं कर रहे हैं, अभी वो सेकेंड इनिंग में आ चुक हैं, करंती फिल्म की हैं दो सल पहले, तो उनकी उनकी इलिए मैं सोच रहा हूँ कि जाधा का रोल उनको दिया जाए, और संजय दत जो है, तो मैं वाला उसको म सुनने के बाद बोले, ठीक है, थोड़ा सा काम करेंगे इसमें, एनॉंस हो गया सा पिक्चर, जब एनॉंस हो गया हमने फिर वापस लिखना शुरू किया, पूरी इंडस्ट्री ने मुझे कहा, कि तुम पागल हो, दिलिप कुमार के साथ काम कर रहे हो, दिलिप साब का कि तुम दिलिप साब के साथ काम कर रहे हो, लेकिन दिलिप साब पिक्चर को, स्कृप्ट लिखते हैं वो तो, तो मैंने कहा कि यह पिक्चर आप डिरेट करेंगे यह रोंगा, चाय पी रहे थे हुटत थे, उनकी आत में बिस्कृट था, बिस्क्रिट खाते काते वो कि तो एक बार भी उन्होंने मुझे ऐसा नहीं का कि यह शौट क्यूं ऐसा है यह मैं ऐसा क्यूं ना करूँ देन लॉंट लॉंट लॉट अफिंस फ्रमी विधाता जब चल गई तो मैंने बला आप तुम्हें स्टार्ग साथ नी बनोंगा अभी स्टार्गों के फोनाने शु अबस ऐसे करके वो चला जाता है फिर आप उसको बोलते हैं कब मिलें तो बोले हमें अपने मैंनेजर को माते हैं तो फिर मैंने गुस्टे में ही रो पिच्छे मनाई है नए लड़का और नहीं लड़की बनाऊंगा और मैंने मुजिकल फिल्म बनाई लव स्टोरी बनाई और हीरो और वो इतनी चले 75 वीक कि उससे फिर मेरे प्रोडक्शन हाउस भी जो है एक अच्छे मुकाम पर पहुंच किया दो असोसियेशन बहुत कमाल के रहे सुभाजगी साहब कौन से असोसियेशन जानेंगे खुद सुभाजगी साहब से बस अपसे थोड़ी देर में करे ये, ONCE UPON A TIME IN BOLLYWOOD, ONLY ON 92.7 BIG FM